Hello class 7th. Today we will start with chapter 4, The Mughal Empire. तो जो मुग़ल एम्पायर है वो अपने आप में एक गोल्डन पीरियड था। काफ़ी सारी प्रोग्रेस हुई, काफ़ी सारा कंस्ट्रक्शन हुआ इस टाइम पर। तो चलिए देखते हैं। The first battle of Panipat marked the end of the Delhi Sultanate and the beginning of the great Mughal Empire. तो हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत, जिसमें दिल्ली सल्तनत ख़त्म हो गई और शुरुआत हुई मुग़ल पीरियड की। Babur defeated Ibrahim Lodi, the last ruler of the Lodi dynasty, in the first battle of Panipat in 1526 CE and established the Mughal Empire in the Indian subcontinent. तो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत जो कि 1526 में हुआ, इसमें इब्राहिम लोदी को हरा दिया किसने? इब्राहिम लोदी को हरा दिया बाबर ने, और बाबर के साथ शुरुआत होती है मुग़ल एम्पायर की। The Mughals were of Turkic Mongol origin and ruled from the early sixteenth century to the mid eighteenth century. तो शुरुआत मैंने जैसा कि आपको बताया कि शुरुआत हुई बाबर से, जो मुग़ल एम्पायर था उसकी नींव इंडिया में रखी बाबर ने। उनका कार्यकाल था वो था 1520 से 1530 तक। ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर, इनका पूरा नाम है, इसको अंडरलाइन करिएगा क्योंकि हर जगह हम बाबर पढ़ते आए हैं, पर यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया हुआ है काफ़ी अच्छे तरीके से। Zahiruddin Muhammad Babur was a descendant from the Turkic conqueror Timur on his father's side and from the Mongol ruler Genghis Khan, Genghis Khan on the mother's side. His ancestral kingdom was Fergana, a small region in Central Asia. तो ये सेंट्रल एशिया से आए थे हमारे इंडिया में। Babur lost his father at an early age and became the ruler of Fergana, though he was soon ousted from there by the Uzbeks. तो उन्होंने काफ़ी छोटी उम्र में अपने पिताजी को खो दिया था और उसके बाद वो फरगना के रूलर बने। However, he did not give up and overcame his difficulties with great courage and determination. Within a few years, Babur became the ruler of Kabul in Afghanistan and then turned to India with an objective of territorial expansion. तो उनकी लाइफ में परेशानी रही, जब छोटी उम्र में ही पिताजी ख़त्म हो गए तो काफ़ी जल्दी उन्हें रूल करना सीखना पड़ा, जिसकी वजह से दिक्कतें तो आई उनके रास्ते में, पर बहुत ही जल्द उन्होंने उन सारी दिक्कतों को ओवरकम किया। उसके बाद वो काबुल के रूलर बने और फिर उन्होंने रुख किया इंडिया की तरफ अपना एक्सपेंशन करने के लिए। तो देखिए ज़रा extension of the Mughal empire under Babur, देखिए उन्होंने कितना एरिया ले लिया था। ये ग्रीन पोर्शन आपको दिख रहा है इस मैप में, मैप देखिए ये वाला, इस मैप में देखिए ये पूरा जितना भी आपको ग्रीन पोर्शन दिख रहा है, देखिए ये काबुल से आए, मैं आपको थोड़ा सा करके दिखाती हूँ मेंशन। ये देखिए ये काबुल, यहाँ के ये रूलर थे। इसके अलावा यहाँ से इन्होंने बढ़ना शुरू किया इंडिया में, और देखिए इन्होंने कितना बड़ा एरिया अपने अंडर काफ़ी जल्दी ही ले लिया। देख रहे हैं आप, इतना एरिया इनके अंडर आ गया।
Foundation of new empire. In the beginning of the sixteenth century, India was experiencing a phase of political instability and chaos. Numerous regional powers were engaged in mutual battles. तो शुरुआत जब सिक्सटीन सेंचुरी की हुई तो काफ़ी अनस्टेबिलिटी थी, क्योंकि छोटे मोटे जो किंगडम्स थे वो आपस में ही लड़ रहे थे पावर के लिए, रीजनल किंगडम्स में भी लड़ाई हो रही थी। The power of the Delhi Sultanate was confined to its capital and adjacent areas. Provincial governors were awaiting a chance to revolt against the Sultan and declare independence. तो जितने भी आपके गवर्नर्स थे वो भी इस फिराक में थे कि कैसे वो सुल्तान के चंगुल से बाहर निकल पाएँ और ख़ुद को इंडिपेंडेंट घोषित कर पाएँ, यानी सुल्तान से पूरी तरीके से अलग हो जाएँ। Ibrahim Lodi, who was the Sultan at that time, was very unpopular. और जैसा कि पिछले चैप्टर में जब हमने दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ा था तो हमने इब्राहिम लोदी के बारे में भी पढ़ा था। तो इब्राहिम लोदी उस समय के अनपॉपुलर किंग थे, लोग उन्हें ज़्यादा पसंद नहीं कर रहे थे। The governor of Punjab, Daulat Khan Lodi, invited Babur to help him overthrow Ibrahim, Ibrahim Lodi. तो जैसा कि हमेशा से होता आया कि अपने ही देश के लोगों ने एक दूसरे को धोखा दिया, तो जो गवर्नर थे पंजाब के, उन्होंने ये जो बाबर थे इनको इनवाइट किया, इनवाइट का मतलब इनविटेशन दिया कि भाई आओ और इब्राहिम लोदी को हरा दो। Babur took advantage of the situation and march towards India. Babur को तो मौका चाहिए था, बाबर तो अपना एक्सटेंशन वैसे भी करना चाह रहा था, तो उसने कहा ठीक है चलो चलते हैं इंडिया की तरफ। जब उनके ही लोग उन्हें हराना चाह रहे हैं, इब्राहिम लोदी के ही लोग उन्हें हराना चाह रहे हैं, तो क्यों ना चलें वहाँ पर, तो वहाँ वो चले गए। In 1524 CE, Babur crossed the Indus to capture Punjab and then returned to Kabul to reorganize his army for a larger expedition. He then returned to India in 1526 CE. After de- defeating Daulat Lodi, he marched towards Delhi. Ibrahim Lodi met him with a huge army at Panipat. तो इब्राहिम लोदी भी ऐसा नहीं था कि उस समय उन पर पावर नहीं थी, अपनी अच्छी खासी आर्मी के संग बाबर से मुलाकात हुई उनकी पानीपत में। Babur's army was small compared to that of Ibrahim Lodi's. Yet the latter was routed in a single day and Babur captured Delhi and Agra. तो देखो ज़रा, जो इब्राहिम लोदी था उसकी अच्छी खासी आर्मी थी, काफ़ी बड़ी आर्मी थी, इसके बावजूद बाबर की छोटी आर्मी होने के बाद भी बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा दिया और दिल्ली और आगरा पे कब्जा कर लिया। The first battle of Panipat mark the beginning of the Mughal rule in India. तो अंडरलाइन कर लीजिएगा इसे, ये इंपॉर्टेंट है। अगर कोई आपसे पूछता है कि मुग़ल काल की शुरुआत इंडिया में कैसे हुई, तो वो हुई फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत से, जिसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा दिया।
However, Babur had to face many challenges before he could claim himself a sovereign ruler. The Rajputs under the leadership of Rana Sanga and the ambitious Afghans in and outside Delhi emerged as the two major threats to Babur's authority and his vision of an empire. तो देखो बाबर बाहर से आया था, ऐसा नहीं था कि आते ही सब लोगों ने उसको एक्सेप्ट कर लिया। भाई बेशक उसने दिल्ली और आगरा को जीत लिया था, पर कहीं ना कहीं उसके खिलाफ आवाज़ें थीं और वो आवाज़ें थीं राजपूत की तरफ से और अफगान्स की तरफ से। वो उसको इंडिया में एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे। Babur fought a series of battles against them to establish his power. और जैसा कि हमने देखा था कि बाबर का टाइम काफ़ी डिफ़िकल्ट रहा, यहाँ भी उन्होंने खुद को इस्टेब्लिश करने के लिए बड़ी मुश्किलों का सामना किया। उन्होंने बहुत सारे बैटल लड़े, बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ी राजपूत के ख़िलाफ़, अफगान्स के ख़िलाफ़, तभी वो अपनी पावर को यहाँ पर जमा पाए। In 1527 CE, Rana Sanga of Mewar united the Rajput chieftains in a confederacy and challenged Babur at Khanwa, a village near Agra. तो अब हुआ खानवा का युद्ध। The ensuing battle ended in the defeat of Rana Sanga, thus giving Babur a strong hold over the Delhi and Agra region. पर बाबर ने यहाँ भी जीत हासिल की और ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग बैटल था जिसके बाद जो बाबर था उसने अपना जो एम्पायर था उसको स्ट्रांगली यहाँ पर स्टैब्लिश कर दिया। With the defeat of the Rajputs, one of the most potent challenges to the consolidation of the Mughal rule was eliminated, and Babur continued to capture a number of forts such as Gwalior, Dholpur and Alwar. तो राजपूत को हराने के बाद जो बाबर का रास्ता था वो काफ़ी साफ़ हो गया था। अब वो आसानी से चीज़ों को हासिल कर पा रहा था, आसानी से आगे बढ़ पा रहा था। तो इसके बाद जब राजपूत को हरा दिया और उसका रास्ता साफ हुआ तो उसने काफ़ी सारे बैटल लड़े और उसने फिर कब्ज़ा जमाया ग्वालियर पर, धौलपुर पर और अलवर पर। Another group of Rajputs became powerful under Medini Rai, the ruler of Chanderi. In 1528 CE, Babur marched against them and captured the Chanderi fort after a siege. The Battle of Chanderi crushed the Rajput power completely and the foundations of the Mughal Empire became stronger. जो थोड़े बहुत राजपूत बचे थे जो कि अंडर थे मेदिनी राय के, इन्होंने भी आवाज़ उठाई बाबर के खिलाफ। फिर हुआ चंदेरी का युद्ध, ये हुआ 1528 में। 1528 में जो बैटल ऑफ चंदेरी, इसको अंडरलाइन करिएगा, इंपॉर्टेंट बैटल है ये भी। बैटल ऑफ चंदेरी में हुआ ये कि बाबर ने फिर से राजपूतों को हरा दिया और जब यहाँ से राजपूत क्रश हुए तो वो पूरी तरीके से हुए। अब राजपूत किसी भी तरीके से लड़ने की कंडीशन में नहीं थे बाबर से, और यहाँ से बाबर ने अपना और भी ज़्यादा जो एम्पायर था उसको स्ट्रॉन्ग कर लिया।
The Afghans posed another challenge to the authority of Babur. The Afghan ruler of Bihar and Bengal rebelled against Delhi in 1529 CE. The result was the Battle of Ghaghra, in which Babur defeated the combined Afghan forces and Nusrat Shah, the ruler of Bengal. तो इसके बाद अफ़गान ने कोशिश करी, जो अफ़गान थे उन्होंने कोशिश की कि किसी भी तरीके से बाबर के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई जा सके, पर वो भी बैटल हुआ, बैटल ऑफ घाघरा, और उसमें भी बाबर ने हरा दिया अफ़गान फोर्सेस को। Though the Afghan power was not entirely rooted by this victory, Babur did manage to keep them in check for the rest of his reign. Babur was a skilled general and an efficient strategist. His def- he defeated the Lodis, Rajputs and Afghans despite having the smaller army. तो देखो हमने अब तक जो बाबर के बारे में पढ़ा, देखो उसने अफ़गान्स को हराया, उसने राजपूत्स को हराया, उसने लोदीज़ को हराया। छोटी आर्मी होने के बावजूद उसने इन लोगों को हराया। तो कहीं ना कहीं वो अच्छा रूलर था, वो अच्छा स्ट्रेटजिस्ट था, यानी उसके लड़ाई लड़ने की क्षमता बहुत अच्छी थी। तभी उसने छोटी आर्मी होने के साथ साथ उसने इन, इतनी पावर्स को हरा दिया और अपना जो एम्पायर था उसको अच्छे से यहाँ पर इस्टेब्लिश कर दिया। Within the short span of four years he established a vast empire in India. देखो सिर्फ चार साल के अंदर, सिर्फ चार साल के अंदर उसने अपना अच्छा खासा यहाँ पर हुकूमत जमा ली। At the time of his death, the Mughal rule was extended from Kabul in the west to Bihar in the east and from the foothills of the Himalayas in the north to Gwalior in the south. तो जब तक उसकी मौत हुई, देखिए ज़रा कितना बड़ा एरिया उसने हासिल कर लिया था, समझ सकते हैं आप। In order to secure his empire, Babur had to continuously engage himself in battles. अब देखो पहला पहले ज़माना था कि जितने ज़्यादा लड़ाइयाँ लड़ी जाएंगी उतना ही ज़्यादा उनका जो एक्सटेंड है वो बढ़ता रहेगा, उतना ही उनका एरिया बढ़ता रहेगा। तो बाबर भी जितने टाइम उन रहे इंडिया में, उन्होंने लड़ाइयाँ लड़ी अपने एम्पायर को इस्टेब्लिश रखने के लिए और उसको बढ़ाने के लिए। Therefore, he did not have enough time to consolidate his empire or form a well-structured administrative system. However, he possessed much strength of character and did not let the ulema interfere in the matters of the state. अब क्योंकि टाइम कम था, उसने इतनी लड़ाइयाँ लड़ी, इस्टेब्लिश किया, एम्पायर को बढ़ाया, तो उस पर इतना टाइम नहीं था कि वो एक एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को अच्छे से इस्टेब्लिश कर पाए। तो ज़्यादा अच्छा एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम नहीं था उसके टाइम पर। बाकी उनकी एक खासियत थी कि उन्होंने उलेमाओं को कभी इंटरफेयर नहीं करने दिया अपने मैटर्स में। अब हम बात करेंगे हुमायूं की, जो कि बाबर के सबसे बड़े बेटे थे।
Nasiruddin Muhammad Humayun was the eldest of the four sons of Babur. He succeeded his father to the throne in 1530. इसको अंडरलाइन करिएगा कि 1530 में उन्होंने गद्दी संभाली। The empire he inherited was vast but loosely knit and Humayun lacked the foresight and military acumen to consolidate it. तो बाबर ने काफ़ी काफ़ी एरिया, काफ़ी एम्पायर कर लिया था। तो हुमायूं के पास जब Mughal Empire की बागडोर आई तो काफ़ी बड़ा एरिया था उनके पास, पर वो प्रॉपर स्टैब्लिश नहीं था। स्टैब्लिश का मतलब कि उसका एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम अच्छा नहीं था, जैसा कि हमने पिछले पैराग्राफ में भी पढ़ा कि जो बाबर थे वो जीतते गए, एरिया को हासिल करते गए, पर उनके पास इतना समय नहीं था कि वो एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम को अच्छा कर पाए। From the very beginning of his reign, Humayun had to face many challenges. The growing power of the Afghans in eastern India being the gravest of them. तो उसमें जब हुमायूं के पास पावर आई तो काफ़ी सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ा उन्हें, और उन्हें जो टक्कर मिली वो मिली ईस्टर्न इंडिया के अफगान से। Despite being defeated by Babur in the Battle of Ghaghra, the Afghans reorganized themselves in Bihar and Bengal, and their leader Sher, Sher Khan posed a threat to the supremacy of the Mughal Empire. तो ऑफ कोर्स हमने पहले पढ़ा कि बैटल ऑफ घाघरा में अफगान्स को हरा दिया था बाबर ने, पर हारने के बाद उन्होंने खुद को दोबारा से रीऑर्गेनाइज किया और बिहार और बंगाल से वापस उन्होंने टक्कर दी Mughal Empire को। Bahadur Shah, the ruler of Gujarat and Malwa, also emerged as a formidable power. He wanted to capture the throne of Delhi. उधर गुजरात और मालवा से भी बहादुर शाह लड़ने की फिराक में थे और चाहते थे कि उनके पास दिल्ली आ जाए। The most difficult task for Humayun was to face the challenges of Sher Khan, the Afghan leader in eastern India, and Bahadur Shah, the ruler of Gujarat and Malwa at the same time. The distance between Gujarat and Bengal made it almost impossible. Moreover, Humayun was not a great strategist like his father, and his opponents took full advantage of his wrong strategies. तो बाबर काफ़ी अच्छे स्ट्रैटेजिस्ट थे, हमने पढ़ा था, काफ़ी अच्छे स्किल्ड वॉरियर थे, इसलिए उन्होंने छोटी आर्मी होने के बावजूद भी इतनी टेरिटरीज हासिल की थी। पर जब हम बात करें हुमायूं की तो वो अपने पिता की तरह बिल्कुल भी स्ट्रैटेजिस्ट नहीं थे। तो जब उन्हें टक्कर मिली शेर खान से और मालवा और गुजरात के रूलर से, तो काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज मिली इन दोनों को हुमायूं के खिलाफ।
Humayun perceived the Afghans under Sher Khan as the most difficult challenge. Therefore, he started his military expeditions in 1532 CE with the Battle of Dadra, where the Afghan forces were defeated. तो दादरा का बैटल हुआ और उसमें अफगान फोर्सेस को हरा दिया गया। Next, he laid a siege to the Chunar Fort, a stronghold of Sher Khan, which the latter was ultimately allowed to keep in turn for proclaiming loyalty to the Mughals. Meanwhile, Gujarat emerged as a challenge and Humayun had to march against Bahadur Shah. तो थोड़ा थोड़ा उन्होंने कोशिश की अपने एम्पायर को इस्टेब्लिश रखने की और इसी सीरीज़ में जो हुमायूं थे अब वो बढ़े गुजरात की तरफ। When the Mughal army reached Gujarat, Bahadur Shah fled without offering any resistance. अब जहाँ हम ये सोच रहे थे कि इतनी टक्कर मिलेगी, वहाँ हुआ ये कि जैसे ही हुमायूं अपनी आर्मी को लेकर पहुँचे गुजरात, जो वहाँ का रूलर था, कौन था वहाँ का रूलर, देखिए ज़रा, बहादुर शाह, वो बिना किसी लड़ाई के ही वहाँ से भाग गया। Humayun easily captured Gujarat and Malwa. However, Sher Khan took advantage of Humayun's absence and invaded Bengal, capturing Gaur, its capital. तो हालांकि जब गुजरात और मालवा की तरफ रुख किया हुमायूं ने, तो इसका फ़ायदा शेर खान ने उठाया और गौर को अपनी कैपिटल वापस से बना लिया। As soon as Humayun started marching towards Bengal, Bahadur Shah utilized the opportunity to recapture Gujarat and Malwa. तो ये तो बड़ा खेल सा हो गया कि जब हुमायूं गुजरात और मालवा की तरफ गया तो गौर, गौर में यानी बंगाल में अपनी, उसने शेर खान ने अपनी एम्पायर बना लिया। और जब वो दोबारा बंगाल की तरफ आया हुमायूं तो बहादुर शाह चल दिया गुजरात और मालवा की तरफ। Long before Humayun reached Gaur, Sher Khan had already left the city and returned to Bihar with a large war booty. Humayun reached Gaur unchallenged and started spending time in luxury and merrymaking. While Humayun was away from his capital for several months, his brother Hindal reached Agra and declared himself emperor. तो हुमायूं काफ़ी टाइम तक अपनी कैपिटल से बाहर रहा और इसका फ़ायदा उठाया उसके भाई ने, हिंदल ने, और हिंदल ने आगरा आकर खुद को एम्परर घोषित कर दिया। अब battles with Sher Shah. Humayun decided to march against Hindal but Sher Khan opposed a challenge. तो हुमायूं जब उसके पता चला कि उसके भाई ने खुद को एम्परर घोषित कर दिया है तो हिंदल की तरफ चल दिया हुमायूं लड़ाई करने के लिए, पर वहाँ उन्हें चैलेंज मिला शेर खान की तरफ से। He cut off the lines of communication between Bengal and Agra, thus forcing Humayun to wait and himself gaining time to strengthen the army. In 1539 CE, he challenged Humayun in the Battle of Chausa and defeated him. तो यहाँ पर हुआ बैटल ऑफ चौसा, इसको अंडरलाइन करिएगा, और यहाँ पर हरा दिया गया किसे? हुमायूं को। The Mughal army was routed and Humayun himself escaped narrowly. तो जब ये हार गया चौसा के युद्ध में हुमायूं, तो यहाँ से भाग गया।
On reaching Agra, Humayun raised an army to take on Sher Khan. On the other hand, Sher Khan gained confidence from his success against the Mughals and took military preparations to face them one more time. तो जब शेर खान ने हरा दिया एक बार हुमायूं को तो उसका भी कॉन्फिडेंस बढ़ गया और वो अब अपनी आर्मी को और ज़्यादा स्किल्ड करने लगा आगे की एक्सपीडिशंस के लिए, आगे के वॉर्स के लिए। In 1540 CE, in the Battle of Kannauj, the Mughal army was decisively defeated. Sher Khan took control over Delhi and Agra. The Mughal rule was replaced with Afghan rule. इसको अंडरलाइन करिएगा कि कौन से युद्ध से जो मुगल्स थे वो हट गए और अफगान रूलर आ गए, तो वो था आपका battle of Kannauj. Battle of Kannauj में शेर खान ने हरा दिया आ, किसको? हुमायूं को, और दिल्ली और आगरा अपने अंडर ले लिया। Sher Khan assumed the title of Sher Shah and established the Sur dynasty. इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा कि शेर खान जाने गए शेर शाह के नाम से और उन्होंने सुर डायनेस्टी की शुरुआत यहाँ से कर दी। अब देखते हैं किस तरीके से हुमायूं गया था यहाँ से और किस तरीके से वापसी हुई हुमायूं की और Mughal Empire की दोबारा से इंडिया में। After his death at Kannauj, Humayun had to spend fifteen, sorry death नहीं, after his defeat at Kannauj, Humayun had to spend fifteen years in exile. तो कन्नौज में हुमायूं हार गया और उसको पंद्रह साल बाहर रहना पड़ा। He sought shelter, shelter and support from his brothers but was turned down. Then he fled to Persia and with the help of its Safavid ruler Tahmasp first captured Kabul and Kandahar. His brother Kamran, who was ruling over those regions, was defeated. However, Humayun did not try to recover Delhi and Agra while Sher Shah was on the throne. तो ये टाइम, इतने टाइम बाहर रहे, पंद्रह साल बाहर रहे ये, इंडिया में इन्होंने एंटर नहीं किया। और हुमायूं, ये हुमायूं जो थे ये शेर शाह की डेथ तक तो बिल्कुल भी आगरा और दिल्ली को कैप्चर करने का इनके माइंड में भी नहीं आया। After Sher Shah's death in 1545 CE, the power of the Sur dynasty dwindled due to the lack of competent successors. तो शेर शाह जिस टाइप के इंसान थे उसके आगे के जो रूलर्स थे वो नहीं थे और जो इनका एम्पायर था अब वो कहीं ना कहीं लूज़ होने लगा, उसका एडमिनिस्ट्रेशन लूज़ होने लगा और इसकी एडवांटेज ली हुमायूं ने और हुमायूं वापस आ गए इंडिया में। Taking advantage of this, Humayun reestablished the Mughal Empire in 1555 CE. However, before he could consolidate the empire, Humayun died of an accident, fall down the stairs of his library in 1556. वापस आ गए, पर जब तक वो अपना खुद का अच्छा स्टैब्लिश कर पाते एम्पायर, तब तक उनकी मृत्यु हो गई सीढ़ियों से गिरकर।
तो पढ़ते हैं शेर शाह सूरी के बारे में, जिनका इतना खौफ था कि हुमायूं पंद्रह साल बाहर रहा पर उनके मरने तक इंडिया में एंटर नहीं कर पाया। Sher Shah was the son of a small land holder in Sasaram, Bihar. His original name was Farid Khan. इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा कि शेर शाह सूरी का ओरिजिनल नाम यानी कि रियल नेम था Farid Khan. It is believed that he was given the name of Sher Khan after killing a tiger single handedly. ऐसा माना जाता है कि उनको शेर खान इसीलिए बोला गया क्योंकि उन्होंने एक टाइगर को अकेले मार दिया था, तब से उनको शेर खान बोला जाने लगा। An ambitious Sher Khan joined the Mughal army when Babur came to India. There he learned all the strategies of Mughal, Mughal warfare. After the death of Babur, he turned the political instability to his favor and extended control over Bihar and Bengal. तो बाबर की डेथ के बाद उसने अच्छा खासा एरिया हासिल कर लिया था बंगाल और बिहार में। Defeating Humayun in the Battle of Kannauj and establishing the second Afghan rule in India, he continued to annex many more regions including Malwa, Gwalior and Rajputana. तो कन्नौज में, बैटल ऑफ कन्नौज में हुमायूं को हराने के बाद भी वो अपना एक्सपीडिशन जारी रख रहे थे और उन्होंने मालवा, ग्वालियर और राजपुताना को हासिल किया था। In fourteen, 1545, he died in an accidental gunpowder explosion while besieging the fort of Kalinjar. He was buried at Sasaram. Within the short span of his rule, Sher Shah not only expanded his territory but also consolidated his power. इनका भी जो कार्यकाल था, जो टाइम था, वो बहुत कम था, काफ़ी छोटे टाइम के लिए ये, अ, रूल कर पाए, पर कहीं ना कहीं इन्होंने एक्सपेंशन अच्छा किया था। However, his greatest achievements came neither as a general nor as a conqueror. Rather, he is remembered as an excellent administrator. तो लड़ाई तो अच्छी लड़ते ही थे, इसके लिए तो उन्हें जाना ही जाता है, पर उन्हें वो जो फेमस थे, जो उन, उनकी एक कला थी, वो थी वो एक अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर थे। He is known to have built a network of road, सड़क आज़म, इसको अंडरलाइन करिएगा, सड़क आज़म, which is now known as Grand Trunk Road, इसको जीटी रोड से नाम से भी जानते हैं। तो अच्छा खासा नेटवर्क इन्होंने सड़कों का बिछाया था। He also issued new coins. The gold coins were known as mohars, the silver coins as rupiah and the copper coins are called dam. तो इन्होंने गोल्ड कॉइन्स यानी कि मोहर बोलते थे उन्हें, सिल्वर कॉइन जिन्हें रुपया बोलते थे और कॉपर कॉइन जिन्हें दाम बोलते थे। The rupiah continued to be the standard currency throughout the span of the Mughal Empire. Even जो उनका शुरुआत किया हुआ रुपया था, रुपया था, वो तो काफ़ी टाइम तक मुगल एम्पायर में भी चला।
One of the greatest achievements of Sher Shah was his revenue system. He introduced a number of reforms in tax determination and collection. तो उनका एक अच्छा जो एडमिनिस्ट्रेशन सामने आया वो रेवेन्यू के सिस्टम के तरीके से भी सामने आया कि जिस तरीके से उन्होंने रेवेन्यू सिस्टम को इस्टेब्लिश किया हुआ था काफ़ी स्मूथ था वो और कलेक्शन करना जितना भी उनका रेवेन्यू था। A system of land assessment was set up. All cultivable lands were measured and categorized into good, average and poor on the basis of fertility. उन्होंने अपनी सारी ज़मीन को तीन तरीके से कैटेगराइज किया था। गुड यानी कि जहाँ पे सबसे अच्छी क्रॉप होती है, एवरेज ठीक ठाक होती है, तीसरा पुअर यानी कि फर्टिलिटी वहाँ की अच्छी नहीं है। One third of the produce was fixed as the rate of revenue. The peasants could pay the taxes either in cash or in kind. The system of tax collection was very strict while the assessment was lenient. तो देखो दो चीज़ें थी इसमें कि पहले तो वो पूरी लैंड को डिवाइड कर देते थे कि कहाँ पे अच्छी फसल हो रही है, जहाँ अच्छी फसल होगी वहाँ टैक्स ज़्यादा होगा, जहाँ ख़राब फसल होगी, ख़राब ज़मीन होगी वहाँ पे टैक्स कम होगा। तो लीनियंट थे वो असेसमेंट में, यानी कि जो हिसाब होता था उसमें लीनियंट थे, पर जिस एरिया का जितना रेवेन्यू फिक्स हो जाता था उस चीज़ में वो स्ट्रिक्ट थे और उतना ही लिया जाता था। During famines and or floods, Sher Shah exempted the peasants from paying taxes and loans were extended to them. तो देखिए ये कहीं ना कहीं उसकी अच्छाई सामने आई कि जब भुखमरी फैलती थी, फ्लड्स आ जाते थे, यानी क्रॉप नहीं हो पाती थी, तो जो शेर शाह थे वो टैक्स नहीं लेते थे, इसके अलावा लोन्स तक देते थे पीजेंट्स और फार्मर्स को। तो हुमायूं के बाद आए Akbar. Akbar was only thirteen years old when he ascended the Mughal throne. सिर्फ तेरह साल के थे जब अकबर को गद्दी मिली, अकबर ने अपना कार्यकाल की शुरुआत की, सिर्फ तेरह साल के थे। He ruled the Mughal Empire under the guidance of his regent Bairam Khan. तो उस समय पे इनके केयर टेकर हुआ करते थे। अब तेरह साल का बच्चा किस तरीके से गद्दी संभालता, किस तरीके से एम्पायर संभालता, तो उनको असिस्ट किया बैरम खान ने जो कि उनके केयर टेकर थे। Akbar's coronation took place in Kalanur in 1556. For the next four years, he remained a titular emperor, while Bairam Khan continued to expand the empire and consolidate Mughal power. तो देखो तेरह साल का बच्चा ना वॉर लड़ सकता है ना ही फैसले ले सकता है। तो एम्परर ऑफ कोर्स अकबर थे, पर जो पूरा इसका संभालने का जो ज़िम्मा था वो बैरम खान ने अगले चार साल संभाला।
The initial years of Akbar's rule was fraught with challenges. The Afghans organized themselves under Ali Adil Shah, the nephew of Sher Shah, who wanted to reestablish Afghan rule in Delhi. शुरुआती समय अकबर के लिए काफ़ी चैलेंज भरा था। जो अफगान्स थे वो आदिल शाह के अंडर कोशिश कर रहे थे कि दोबारा से अफगान रूल की शुरुआत हो जाए। The Rajputs regained their regained their powers since their defeat to Babur and became a threat to the authority of the Mughals. Akbar's half-brother Mirza Hakim declared himself independent in Kabul. Taking advantage of the unstable state of the Mughal Empire in 1556, Hemu, the chief minister of Adil Shah, captured Delhi and declared himself emperor. तो इसका फ़ायदा उठाया हेमू ने, जो कि चीफ मिनिस्टर थे आदिल शाह के, और उन्होंने हासिल कर लिया दिल्ली को और ख़ुद को एम्परर घोषित कर दिया। Though the Afghans had a much, large, much larger army than the Mughals, Bairam Khan decided to face the challenge. 30 years after Babur had defeated Ibrahim Lodi, another historic battle was fought at Panipat. तो पहला पानीपत का जो युद्ध था उसमें तो इब्राहिम लोदी को हरा दिया था बाबर ने, और अब हुआ दूसरा पानीपत का युद्ध जिसमें हेमू को हरा दिया गया। Hemu was defeated and killed in the second battle of Panipat and the Afghan threat to Akbar's throne was permanently removed. जब हेमू मर गया तो हेमू के मरने के बाद जो अफगान की तरफ से हर बार टक्कर मिल रही थी Mughal Empire को, अब वो पूरी तरीके से ख़त्म हो गया। अब इनको टक्कर देने के लिए अफगान्स की तरफ से कोई नहीं रहा। तो दोनों बैटल पानीपत के मुगल्स के ही फेवर में रहे। The main sources to reconstruct the era of Akbar's rule include the chronicles of Abul Fazl, who wrote the Akbarnama, the official account of Akbar's reign. तो अकबर के बारे में हमें जानकारी मिलती है अकबरनामा से, जो कि अबुल फजल ने लिखा था। The Akbarnama is divided into three volumes. The first volume deals with Akbar's ancestry, while the second volume deals with the important events taking place during Akbar's reign. The third and the last volume, Ain Akbari, offers details about the administrative structure during Akbar's reign. तो अकबर के ऊपर जो अकबरनामा लिखा गया उसके तीन वॉल्यूम्स थे, तीन पार्ट्स थे, जिसमें पहले उनके जितना भी उनका बैकग्राउंड था, फैमिली बैकग्राउंड था, उसके बारे में था। दूसरे में जितने भी इम्पोर्टेंट इवेंट्स थे जो उनके समय पर हुए वो था। तीसरे में उनके एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर के बारे में बताया गया था। It also gives us details of the different policies incorporated by Akbar. इसके अलावा ये जो अबुल फजल ने अकबरनामा लिखा था, इसमें आपको अकबर के टाइम पे और भी जितनी भी पॉलिसीज़ थी उनके बारे में भी डिटेल में बताया गया है। A more critical view of Akbar's reign can be found in Muntakhab ut Tawarikh that was written by Badoni. अब इसके आगे का हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में। आप अब तक का जितना भी हमने रीड किया है इसको अच्छे से दोबारा से रीड करिएगा। कोई भी डाउट हो तो we can discuss your doubt on the WhatsApp group. Till then bye.